इस समय हमारे साथ मौजूद हैं पूर्व मंत्री कृपाशंकर सिंह, जो भाजपा महाराष्ट्र के उपाध्यक्ष हैं। इनके जिम्मे गुजरात चुनाव में दस जिले सौंपे गए हैं और हम उनसे जानना चाहेंगे कि क्या हालात हैं गुजरात विधानसभा चुनाव के, क्या स्थितियां हैं।
अभी तो शुरुआत हुई है। जहाँ तक गुजरात विधानसभा का चुनाव है, गुजरात की धरती से पैदा हुए वो दो सपूत, एक तो जिन्होंने वाराणसी के संसदीय क्षेत्र से सांसद बने हैं, उसका हम लोग एक गौरव है। और दूसरा, प्रधानमंत्री जी गुजरात से आते हैं, इसलिए गुजरात का चुनाव जो है वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में पूर्ण बहुमत जीतेगा, ऐसा हम लोग आभास तो है। और मैं कल यहाँ से जाने के बाद मुंबई से परसों अठारह तारीख को कुछ टीम के साथ मैं जा रहा हूँ। अहमदाबाद करीब चार दिन हूँ, उसके बाद तीन दिन मैं सूरत में हूँ, दो दिन वापी में हूँ, फिर सूरत में चुनाव तक रहूँगा। मुझे लगता है कि पिछली बार का रिकॉर्ड भारतीय जनता पार्टी का, भारतीय जनता पार्टी के मतदाता तोड़ेंगे।
नेताजी, आपको ऐसा लगता है कि तोड़ेंगे, लेकिन जिस राज्य के प्रधानमंत्री और गृह मंत्री हैं उसी राज्य के भाजपा के बागी नेता चुनाव लड़ रहे हैं और प्रधानमंत्री के संदेश तक को फोन पे सुनने को तैयार नहीं है।
ऐसा है, उनकी कौन सुन रहा है? जो बगावत कर रहे हैं, जो बागी, उनका कौन सुन रहा है? प्रधानमंत्री जी बात वहाँ की गुजरात की जनता सुन रही है, गुजरात के मतदाता सुन रहे हैं और सिर्फ सुन ही नहीं रहे हैं, उन्होंने मन बना लिया है कि इस बार इतना वोटों से भारतीय जनता पार्टी को विजयी बनावें कि अगली बार यहाँ कोई विपक्ष के नाम पर चुनाव ही नहीं लड़े।
कहा जाता है पूरे देश के चुनाव में गुजरात मॉडल, गुजरात मॉडल की बात करके चुनाव जीता जाता है, लेकिन गुजरात का मॉडल जो है, जो इस समय दिखने में आ रहा है, वहाँ पे नेताजी ने दावा किया मेहसाणा में रेलवे जंक्शन का, वहाँ से जंक्शन गायब हो गया है।
अब इसके बारे में मुझे जानकारी तो नहीं है, लेकिन देश के जंक्शन जितने प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में बना है, मुझे लगता है कि आज के तक के इतिहास में मैं भी कांग्रेस में लगभग साठ सालों तक रहा हूँ, उस कांग्रेस में वैसा काम तो आज तक नहीं हुआ जो सात सालों में हुआ है।
वहाँ से जानकारी आ रही कि नैरो गेज की ही लाइन थी वो, और वो भी उखाड़ दी गई है और नेता दावा कर रहे हैं जंक्शन बनाने का।
वो झूठ बोल रहे होंगे मुझे लगता है, क्योंकि इस ढंग की बात अगर उनको कहना था तो पहले कैसे, चुनाव में खाली डाइवर्जन है, एक तरह से सही बातों को अलग ढंग से ले जाने की कोशिश है।
कुछ दिनों से मोरबी बड़ी चर्चा में है, कारण है कि वहाँ का जो झूला वाला पुल था वो टूट गया, करीब 140 लोग मर गए। वहाँ पे आपके विधायक ने पार्टी छोड़ दिया है और निर्दलीय चुनाव लड़ रहा है। मोदी जी और टीम मनाने में जुटी हुई है, क्या लगता है मान जाएगा चुनाव तक?
नहीं, माने या न माने, जो विधायक बनता है वो अगर छोड़ के भागता है तो कहीं न कहीं उस पर कमी होती है। अगर तुम विधायक किसी पार्टी से बने हो, उस पार्टी से जाने जाते हो, तुमको डट के मुकाबला करना चाहिए, सामना करना चाहिए। <clears throat> दुर्भाग्यपूर्ण घटना है, बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण घटना है जो हुआ, लेकिन उसका कोई न कोई जिम्मेदार होगा, किसी किसी की अकाउंटेबिलिटी होगी। ये मल्ले ही भाग गया। कम
मोरबी पुल के मेंटेनेंस का जिम्मा उठा रही ओरेवा कंपनी के मालिक की गिरफ्तारी कब होगी?
मुझे पूरी पता नहीं, गिरफ्तारी होगी, कठोर से कठोर कार्रवाई होगी और जो परिवार मतलब नहीं बचा है उन परिवार के लिए आदरणीय प्रधानमंत्री जी खुद मतलब मॉनिटरिंग कर रहे हैं, जो घायल हैं उनका भी देख रेख कर रहे हैं। मुझे लगता है कि मोरबी घटना दुर्भाग्यपूर्ण है, प्रधानमंत्री खुद गए, ऐसा नहीं कि दूर से उन्होंने बात करी।
आपके पास सूरत का भी जिम्मा है। सूरत में आम आदमी पार्टी का कैंडिडेट कंचन जरीवाला नामांकन के बाद वो लापता हो जाता है और डिप्टी सीएम दिल्ली के हैं मनीष सिसोदिया, उन्होंने जब प्रेस वार्ता की, आरोप लगाया सरकार पर, तो उसको सैकड़ों पुलिसकर्मियों के बीच में ले जाके नामांकन वापस करवा दिया गया, ऐसा आरोप लग रहा है।
ऐसा कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं, इसको वही करना था। ये आप पार्टी कितनी नौटंकीबाज है, कहाँ गई खांसी, कहाँ गया मफलर, कहाँ गई टोपी, कहाँ गए अन्ना हजारे, कोई बचा है? अब अब उनको <clears throat> वहाँ उनकी कांग्रेस से लड़ाई हो सकती है।
जिस तरह से भाजपा में बगावत है, उससे निपट पाएगी चुनाव में भाजपा?
भारतीय जनता पार्टी एक संस्था, क्योंकि मैं आज BJP में इसलिए नहीं कर रहा हूँ, <clears throat> मैंने ढाई सालों में देखा है कि भारतीय जनता पार्टी सिद्धांतों पे चलती है। भारतीय जनता पार्टी जो कहती है वो करती है, इसीलिए भारतीय जनता पार्टी दो सांसद हुआ करते थे उनके, आज जो है 303 सांसद हैं, आज वो बहुमत सरकार बना रहे हैं। आज मुझे लगता है कि 10 से 12 राज्यों में मुख्यमंत्री हैं, कई जगहों पे उप मुख्यमंत्री हैं। तो अगर भारतीय जनता पार्टी अगर ये नहीं करती तो आज क्यों लोग उनको चुन के देते?
गुजरात में सीधी लड़ाई आपकी किससे है,
आई नहीं है हमारी लड़ाई है तो नहीं, आम आदमी पार्टी कांग्रेस लड़ रही है।
कांग्रेस या आम आदमी पार्टी?
आम आदमी पार्टी खाता खुल जाए तो बड़ी बात है, लेकिन ये कह सकता हूँ कि बहुमत से भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाएगी।
आम आदमी के मैदान में आने से, अभी तक नेट टू नेट लड़ाई कांग्रेस भाजपा में होती थी, आम आदमी के आने से किसका नुकसान हो रहा है, कांग्रेस या भाजपा का?
ये ये कांग्रेस और आम आदमी वही बता सकते हैं।
तो ये थे हमारे साथ महाराष्ट्र भाजपा के उपाध्यक्ष कृपाशंकर सिंह, जो महाराष्ट्र सरकार में मंत्री रहे हैं और इस समय इनके ऊपर बड़ी जिम्मेदारी है गुजरात विधानसभा चुनाव को लेकर के। मनोज त्रिपाठी, ABP Ganga, प्रतापगढ़।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।